हेलो फ्रेंज आप सभी का मेरे चैनल एजुकेशन एटॉम पाइबर्ख में स्वागत है आज का हमारा टोपिक है हिंदी कहानी को हमें इंग्लिश में लिखना है अकोर्डिंग टू बारह खड़ी जो हमने पहले आपको एक पर अपनी बारह खड़ी करवाई थी अभी तक हमने अपने चार इस पर पाट बना दिये हैं हमने यह हमारा पाचवा पाट है आपको पहले भी बता चुकियों मैं हमने चार पाट किये हैं उसमें हमने क्या किया है सबसे पहले हम हिंदी है जैसे की राधा है इसको 12 खड़ी के according इनको लिखना सिखेंगे उनमें हमने सबसे पहले शुरू में क्या करवाया है वार्ड्स को करवाया है फिर मैंने अपने sentences बनवाए है और अब हम एक कहानी या एक अच्छे से कोई भी आप paragraph ले लिजे हम उसको सीधा सीधा हिंदी में English में लिखना सिखेंगे चलिए हम अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं उससे पहले मैं आपको एक पर यह बता देती हूँ कि जो मैंने आपको अपने पहले भी वीडियो में बता चुकी हूँ कि जैसे यह क्या है स्वर है यह इनकी हिंदी में मात्रा हैं इनको English में हम ऐसे लिखना है जो भी मात्रा आती हैं उसको हम इसे ही लिखेंगे यह vengeance है हमारे और इनको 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 लिखते हैं कोई भी आपको हिंदी से English बनाने के लिए सबसे पहले आपको यह मात्राओं का ज्यान होना और यह वेंजनों को English में क्या लिखते हैं इनका पता होना चाहिए तो आपको इसको अच्छे से याद करना होगा तभी आप इनको लिख पाएंगे तो चलिए हम अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं देखिए जिसे कि ये है राधा एक गरीब लड़की है तो हम बनाना स्टार्ट करते हैं मैं आपको पहले बनाना बता चुकी हूँ कि कैसे बनाते हैं आप मैं जल्द जल्दी बताती जाऊंगी देखिए दाधा आरे धे का होता है डी एच ए राधा ए का होता है ए के एक गरीब का जी ए री का आर डबल ए बी देखिए کہी अपने कहीं पर भी देखा होगा जैसे क्या होता है कि जो बड़ी ए जिसमें है लेकिन यहां पर क्याती चल्दी शूट बनाने के लिए आई कर देते हैं तो वो भी ठीक है हमें थोड़ा शूट करने के लिए बर जो में जो सही होता है वो double e ही आएगा क्योंकि बड़ी e की मात्रा को इंदी में जब इंग्लिश बनाते हैं इसकी तो double e आता है ठी थी थी वहें देखें वहें हैं तो वहें ए एच वहें पक्षियों पक होता है पक्षियों से प्यार बहुत बी ए बै हुँ एच यू हु तै बहुत प्यार का आदा पै है तो पी आए का उनली ए नहीं लगेगा पै यार प्यार करती के ए आर टी डबली करती थी ती एच डबली ओके देखिये कितना आसान है अगर आपको हिंदी से इंग्लिश आपको एक बरबसीन की जो ये मैंने आपको भी बताया है ये अगर आपको अच्छे से याद है तो आप इनको जल्दी से हिंदी में इंग्लिश में करनवर्ट करना सीख जाएंगे हम ये एक प्रॉपर इंग्लिश नहीं बना रहे हैं हम क्या कर रहे हैं हम बारह खड़ी के अकोडिंग ही इनको इंग्लिश में करनवर्ट कर रहे हैं हिंदी से इंग्लिश की सेंटेंस बनाना अलग होता है लेकिन हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं बारह खड़ी के अकोडिंग अपनी Hindi से English बना रहे हैं इससे क्या होगा कि आप जब English की reading आपकी इतनी अच्छी हो जाएगी आपको pronunciation बहुत अच्छा हो जाएगा आपको पता चलेगा कि जैसे कि यह पै है तो आपको इसको English में जब आप इसका प्रिणिश में दिया गया है तो अगर आप इसका pronunciation करेंगे अब इसको बोलने की कोशिश करेंगे तो आपको पता होगा कि पै का क्या होता है पी का क्या होता है पै होता है के ऐसे होता है साथ में तो उसका शे होता है ऐसे आपको पता होगा आई आ रहा है तो छोटी की की मात्र लगेगा आपका pronunciation बहुत ज़्यादा अच्छा होगा इ हैं वी एह वह ऐ अपने ज़ी एच घह को होता है ऑ घह के साथ होता है वाच्य केर का का गाव के ऐडबल ए मैंने हो कहा था ओना कई भर डबल एडबी आ चे파 six एंड नोड़ा सब्सक्रें साथ जोर देखे कर रहे हैं तो हमें काम कर दिया है डबल ए लगाया है बी एच भी खुद के एच यू डी खुद दै होता है इसका करती थी तो के ए आर कर ती के ए आर ए डबल ए करती थी टी एच डबल ए ठीक है आई होप आपको उच्छे से समझ में आ रहा होगा देखिए वे हैं वी ए एच आर ओ जे के ए बू डबलो बू तै टी ए आर कबुतर को दी ए एन ए दाना डालती डी ए डाले ती थी देखिए कितना असान है ना इसको एकिवल इनुदिश में हमें कनवर्ट करना है राधा ये तभी हो पायेगा जब आपको पता होगा कि ये बड़ी एकिमात्र की क्या होती है एल का क्या होता है जैसे आपको ये सब चिजे पता होंगी, तभी आप कर पाएंगे, राधा का रा होती आरे, धे का होता है, ड्येश, ए राधा, के ए का, कृिष्ण, के आर आई, एस, एच, देखे, क्री, के आराई, क्री, शे का होता है, एस, एच, अब ए नहीं लगाएंगे, क्योंकि ये चे का क्या होता है, C-H, छे का होता है, C-H, A का होता है, A, H है च्छा, अच्छा, D-O, से ते, दोस्त, था, D-H, A, था, दोनो, D-O-N-O, दोनो, मिल, M-I-L, मिल, J-U-L, J-U-L, K-A-R, कर, J-U-L, कर, मिल, J-U-L, कर, रहते, R-A, रह, है की, H-A, T-E, रहते, थे की, T-H-E, थे, दिन, D-I-N, दिन, K-A, का, खाना, K-H, A-N-A, खाना, V-O-O, दोनो, D-O-N-O, दोनो, साथ का, S-A, T-H, साथ, मिल, M-I-L, मिल, K-H, A, खा, थे, थे, का, थे, देखिए, हमने इतने, जो हमारा इतना बड़ा सा सेंटेंस था, जो एक तरह से स्टोरी थी, हमने उसको क्या किया है, हिंदी में, हिंदी से इंगलिश में कनवर्ट किया है, आपको देखो कितना असान तरीका है, आपको केवल एक बर अच्छे से ये टेबल लन करनी है, उसे क्या होगा कि आप अच्छे से इंगलीश में हिंदी से इंगलीश कर पाएंगे अगर आपको कोछ समझ में नहीं आए तो आप मुझे प्लीज कमेंट बॉक्स में बताईएगा और मेरे अगर वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक कीजिए शेयर कीजिए और मुझे कमेंट कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए थैंक्यू सौ मच